जय माँ काली, जय माँ विंध्यवासिनी। आप लोग कैसे हैं फ्रेंड? ठीक है, आशा करती हूँ कि आप लोग बिल्कुल सही और स्वस्थ होंगे। माँ आप लोगों पे अपनी असीम कृपा बनाई रखे। और आज आपके लिए मैं बहुत ही अच्छा वशीकरण लेके आई हूँ। जैसे कि आपको पता है कि आज छोटी होली है और होलिका दहन है, तो आज होलिका दहन पे ही आपके लिए वशीकरण लेके आई हूँ, जो बिल्कुल प्रचंड तरीके से होने वाला है और तांत्रिक तरीके से कि आप जिसको प्यार करते हैं, चाहे आपका पति हो, चाहे आपका प्रेमी हो, चाहे आपकी प्रेमिका हो, चाहे कोई स्त्री हो, चाहे कोई पुरुष हो, अगर आप उसे अपने पास लाना चाहते हैं, अपनी मोहब्बत को पाना चाहते हैं, तो होलिका के दहन की जो राख है, तो एक किस्म से ये शमशान की जैसी राख का काम करेगा। जैसे कि आप शमशान में राख लेने नहीं जाते और आपको वशीकरण करने होते हैं और किसी को अपने वश में करना होता है, आप अपनी मोहब्बत को पाना चाहते हैं, वैसे ही होलिका दहन का ये हैगा राख आप लाए इसे और इसको अभिमंत्रित करें। जिसको आप वश में करना चाहते हैं आप उसे अपने वश में कर सकते हैं, आप अपने प्यार को पा सकते हैं और बिल्कुल प्रचंड तरीके से होगा, बिल्कुल तांत्रिक तरीके से होगा। तो आज आपके लिए बहुत ही अच्छा वशीकरण लेके आई हूँ, जो कि आपको मैं यहाँ पे बताऊंगी कि कैसे इसको करके आप अपनी मोहब्बत को अपने पास ला सकते हैं, आप अपने प्यार को फिर से वापस ला सकते हैं। अगर रूठा हुआ प्यार आपसे रूठ के चला गया है, बहुत ही आप प्यार करते हैं उसे, आपको याद बहुत आती है, आपके पास वो नहीं आ रहा, किसी देश में चला गया है, बहुत दूर हो गया है, तो आप ऐसे में इस वशीकरण को कर सकते हैं। बिल्कुल परसेंट तरीके से हंड्रेड परसेंट होने वाला है। तो आपने होलिका दहन जैसे है आज, तो आज ही इसको ले आए राख को, और लाने के बाद इसको रख लें अपने कमरे में या किसी अच्छी साफ़ सुथरी जगह पे आप स्नान वगैरह करके होली वाले दिन इसको कर सकते हैं। तो आप जैसे सुबह नहाए धोए और उसके बाद दोपहर के टाइम इस वशीकरण को आपने करना है। तो मैं आपको शुरू करती हूँ, मैं आपको बताती हूँ कि कैसे करना है। आपने जैसे यहाँ पे ये राख ले ली होलिका वाली, तो आप इसको लेके आए, उसके बाद दो लौंग ले लें, दो लौंग इसके ऊपर आप रख दें। रखने के बाद यहाँ पे आपने क्या करना है कि कामव्याख्या माँ का सिंदूर ले लें। लेने के बाद इसके ऊपर एक सौ आठ वरी चढ़ाते जाएं। चढ़ाते चढ़ाते आपने साथ ही साथ इस पे मंत्र बोलना है और जिस भी जिसको आप प्यार करते हैं, जिसको आप वश में करना चाहते हैं, आप अपनी मोहब्बत को पाना चाहते हैं, आपने उसका नाम लेना है। नाम लेके और आपने मंत्र बोलना है, ओम ही मोहिनी स्वाहा।
ओम ही मोहिनी स्वाहा, ओम ही मोहिनी स्वाहा। इस तरीके से आपने मंत्र बोलते जाना है 108 बार। ओम ही मोहिनी स्वाहा। बहुत ही इजी मंत्र है जो कि आपको समझ आ रहा होगा। मैंने तीन से चार बारी मंत्र बोला, ओम ही मोहिनी स्वाहा। इस तरीके से आपने 108 बारी मंत्र करना है, करके इसमें दो लौंग रख देनी है। रखने के बाद आपने इसको कामव्याख्या माँ के सिंदूर को साथ ही साथ चढ़ाते जाना है। और अगर आपके पास सिंदूर, ये कामव्याख्या माँ का सिंदूर भी बहुत ही शक्तिशाली होता है, बहुत ही तांत्रिक तरीके में तंत्र मंत्र में काम आता है और शमशान की राख भी काम आती है। तो वैसे ही सेम होलिका आपको पता ही है कि किस वजह से और क्यों करी जाती है, तो इसमें ये भी शमशान की राख की तरह ही बिल्कुल वैसी है। तो आपको ये घर बैठे बिठाए मिल जाएगी क्योंकि होलिका दहन हो रहा है आज के दिन। आप इसे ले आएँ और बिल्कुल प्रचंड तरीके से जो तांत्रिक लोग करते हैं वो आपको किसी से करवाने की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी को पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। आप जिसको प्यार करते हैं, जिसे वश में करना चाहते हैं, आप उसके लिए इस वशीकरण को कर सकते हैं। आप अपनी मोहब्बत को पा सकते हैं। अगर पति आपके परेशान करते हैं और आप बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं तो आप इस तरीके से राख को लाएं, इसे अभिमंत्रित करें और करके आपने इसको ऐसे करना है। और उसके बाद आपको बता दूं कि क्या करना है कि इस राख का करना क्या है। 108 बारी करने के बाद अभिमंत्रित हो जाए तो आपने इसे काले कपड़े में लेके और इसको बांध लेना है, पोटली बना लेना है। पोटली बना के सुनसान किसी जगह पे गड्ढा करके आपने इसको दबा देना है। ठीक है, आपने इस तरीके से करना है। उसी टाइम जैसे आप इसको दबा के आएंगे उसी टाइम से आपके पति आपका कहना मानना शुरू करेंगे, आपका प्रेमी आपसे कहना मानना लगेगा, आपकी मोहब्बत ऑटोमेटिक आपके प्यार में तड़पने लगेगी, आपसे आपसे दूर नहीं रह सकेगी, आपके प्यार प्यार के लिए बिल्कुल तड़प उठेगी, आपके पास फिर से वो आने की कोशिश करेगा। ब्लैक लिस्ट पे अगर नंबर है तो वो खोल देगा, आपसे बात करेगा, आपके प्यार में बिल्कुल तड़प के बिल्कुल परेशान हो जाएगा, आपकी याद आने लगेगी, आपके बगैर वो रह नहीं पाएगा। आप उसे अपने प्यार में गिरा सकते हैं, अपनी मोहब्बत को फिर से पा सकते हैं। तो ये होली दहन का बहुत ही अच्छा वशीकरण है जो कि बिल्कुल हंड्रेड परसेंट और बिल्कुल तांत्रिक तरीके से मोहिनी वशीकरण है, मोहिनी वश करने वाला है ये। आप उसको मोह सकते हैं, अपने प्यार में अभी वशीभूत कर सकते हैं। तो आपको ये कैसा लगा वशीकरण मुझे ज़रूर बताना, अपनी अपना फीडबैक ज़रूर देना। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और आज का आज ही अपने प्यार को पाएँ और होलिका दहन से बहुत ही अच्छा वशीकरण करें।
और अगर ये हो जाए और आप लोगों का भला हो तो फिर आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जय महाकाली ज़रूर लिखें। इससे मुझे पता चलेगा कि आप लोगों का हंड्रेड परसेंट काम हुआ है VASHIKARAN का। आपका प्यार आपके पास आ गया है। आप खुश रहें। माँ आप लोगों पे अपनी असीम कृपा बना के रखे, आप लोगों के जोड़े बने रहें। आप जिसके ऊपर VASHIKARAN करना चाहते हैं वो आपके वश में हो, आपकी सारी बात माने। आगे फिर मिलते हैं एक नई VASHIKARAN के साथ में। तब तक के लिए जय महाकाली, जय माँ विंध्यवासिनी।